Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सादे ब्लाउज की थ्योरी प्लस ड्राफ्टिंग। हम यहाँ पर सादे ब्लाउज की थ्योरी और ड्राफ्टिंग सीखेंगे। इससे पहले भी मैंने अपने चैनल पर ड्राफ्टिंग के कई वीडियो अपलोड किए हैं, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आप फाइल बना रहे हैं तो साथ में आप इस तरह से यहाँ पर हमारी ये जो प्रैक्टिकल फाइल होती है, जहाँ ये एक भाग होता है वो प्लेन होता है और दूसरे भाग में लाइनिंग होती है। तो जहाँ जो प्लेन भाग है आप वहाँ ड्राफ्टिंग कर लीजिए और यहाँ पर आप लिख सकते हैं जो भी उनके मेज़रमेंट हो। तो देखिए, सबसे पहले सादा ब्लाउज का थ्योरी हम देख लेते हैं, इसमें किन की मेज़रमेंट की हमको ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हमारी आ जाती है ब्लाउज की लंबाई। हम, हम सबसे पहले बॉडी मेज़रमेंट से या ब्लाउज से हम नाप लेंगे कि हमें ब्लाउज की रेडी लंबाई कितनी चाहिए, उसमें हम एक इंच प्लस कर देंगे। जैसे मेरे यहाँ ब्लाउज की लंबाई चौदह इंच है तो हम यहाँ पर एक इंच प्लस कर देते हैं। छोटी तेरह या चौदह इंच यही ज़्यादा चलती है ब्लाउज में। इसके बाद हमारा आ जाता है चेस्ट। देखिए यहाँ चेस्ट, चेस्ट हमारा यहाँ है चौंतीस इंच, तो चेस्ट का चौथा भाग प्लस डेढ़ इंच, यहाँ हम चेस्ट का चौथा भाग करेंगे और डेढ़ इंच पर का मार्जिन रखेंगे। इसके बाद हम आ जा हमारी आ जाती है कमर। कमर हमारी है तीस इंच, तो कमर का निशान हम कैसे लगाएंगे, कमर का चौथा भाग करेंगे। जो भी हमारी तीस इंच कमर है उसको हम चार से डिवाइड कर देंगे और उसके अंदर मार्जिन का डेढ़ इंच हम प्लस कर लेंगे। देखिए हम यहाँ सिंपल ब्लाउज बना रहे हैं तो हमारा जो भी कमर या चेस्ट का भाग हमारा आएगा तो हम उसे चार से डिवाइड करेंगे और जो हमारा मार्जिन है टक्स के लिए मार्जिन और हमारा सिलाई मार्जिन हम यहाँ डेढ़ से दो इंच तक रख सकते हैं। देखिए हमारा यहाँ पर शोल्डर है 6.5 इंच। अब हम अगर आपको शोल्डर नहीं पता है आपको किस तरह से निकालना है ये मैं आपको बता देती हूँ। नोट, यहाँ नोट लिख लीजिए। देखिए जैसे हमारा बॉडी से प्राप्त शोल्डर भागित दो इंच, जो भी हमारा बॉडी से प्राप्त शोल्डर चौदह इंच है उससे हमें दो से भाग दे देना है। इसके बाद हमारा आ जाता है सेवन इंच, हम इसे दो से डिवाइड करेंगे तो सेवन इंच आएगा। अब हम ब्लाउज में ज़ीरो पॉइंट फाइव इंच यानी आधा इंच कम कर देंगे। जो भी हमारा शोल्डर आया है उसमें से हम आधा इंच माइनस कर देंगे तो ये देखिए हमारा six point five inch shoulder निकल आएगा। आप आपके मेज़रमेंट से इस तरह से फॉर्मूला लगाकर निकाल सकते हैं। इसके बाद हमारा आर्म होल आ जाता है। आर्म होल हमारा सिक्स पॉइंट फाइव इंच है। मैंने अपने चैनल पर चेस्ट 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 के अकॉर्डिंग शोल्डर, आर्म होल और नेक विड्थ आपको कितना रखना है उसका चार्ट मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर मैं आई बटन में दे दूंगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। इसके बाद देखिए हमारी नेक की चौड़ाई यहाँ तीन इंच है और नेक की लंबाई क्लाइंट के अनुसार या आप अपने अनुसार रखिए। जो ब्लाउज की बैक की लंबाई वो हम अपने अनुसार रखेंगे।
देखिए, ड्राफ्टिंग समझने से पहले आप इस थ्योरी को नोट कर लीजिए। बिना बेल्ट का ब्लाउज इस तरह हेडिंग डाल लीजिए। हम यहाँ पर ये जो सिंपल ब्लाउज बना रहे हैं उसमें बेल्ट नहीं लगाएंगे, तो इसके लिए सबसे पहले पॉइंट डालकर लिखिए। इसके लिए सबसे पहले हम कपड़े के दो भाग में फोल्ड करेंगे। कपड़े को हमें दो भाग में फोल्ड करना है। इसके बाद हम बंद भाग की तरफ से शोल्डर का निशान लगा दें। जो हमारी बंद भाग रहेगी वहाँ से हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। अब हम बंद भाग जहाँ हमने शोल्डर का निशान लगाया है उसमें से तीन इंच नेक की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। जो हमारा शोल्डर होगा उसी में से हम नेक विड्थ भी निकालेंगे। और इसके बाद हमें जितनी नेक की लंबाई लेनी है उस पर हम लंबाई पर निशान लगा देंगे। आप पहले नोट के लिए कर लीजिए, फिर मैं आपको ड्राफ्टिंग में समझाऊंगी कि ये निशान हमें कैसे और कहाँ लगाने हैं। इसके बाद थर्ड पॉइंट है, इसके बाद हम कपड़े की खुली भाग में लंबाई में आर्म होल का निशान लगाएंगे। देखिए, नेक वीट का निशान लगाने के बाद हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। इसके बाद हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। इसके बाद हमें चेस्ट का निशान लगाना है। चेस्ट व कमर के निशान लगाने के साथ ही हम इसमें एक या दो, डेढ़ या 1.5 या 2 इंच की मार्जिन पर निशान लगा देंगे। हमें मार्जिन लेना है यहाँ डेढ़ या दो इंच का। इसके बाद ब्लाउज की जो हमें रेडी लंबाई चाहिए उससे एक इंच प्लस कर कर ब्लाउज की लंबाई पर निशान लगाना है। ऐसे ही हम ब्लाउज का बैक पार्ट भी तैयार करेंगे। जैसे हम फ्रंट पार्ट हमारा ब्लाउज का तैयार करेंगे वैसे ही हमारा बैक पार्ट भी तैयार होगा। देखिए, अब हमें यहाँ पर हमारे सिंपल ब्लाउज की ड्राफ्टिंग देख लेते हैं, किस तरह से हमें कपड़े को बिछाना है और किस तरह से उस पर निशान लगाने हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर बैक पार्ट देख लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट करें तैयार करेंगे। जब भी आप इसका ड्राफ्ट बनाएं तो आप बैक और फ्रंट पार्ट दोनों यहाँ पर बनाएंगे। पहले हम यहाँ पर बैक पार्ट देख लेते हैं। तो बैक पार्ट के लिए हमें जो हमारा बंद भाग है, सबसे पहले हम इन कपड़े को दो फोल्ड में बिछा लेंगे। उसके बाद हम हमारी लंबाई पर निशान लगाएंगे। ये हमारी ब्लाउज की लंबाई हो गई, ये हमारा बंद भाग है और इस साइड हमारी खुली भाग है। तो इस तरफ बंद भाग की तरफ हमारी लंबाई में निशान लगा लेंगे। तो जो भी हमारी ब्लाउज की लंबाई हो उसमें हम एक इंच प्लस कर लेंगे, ब्लाउज की लंबाई प्लस एक इंच। इसके बाद हम यहाँ पर ये वाला जो निशान है हमारा शोल्डर का निशान है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ऐसे आड़े में शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो इस तरह चौड़ाई में हमने शोल्डर का निशान लगाया। यहाँ हमारा शोल्डर है 6.5 इंच। आप अपने बॉडी मेजरमेंट के अनुसार ये शोल्डर का निशान लगाएंगे। इसके बाद हमारे आ जाती है नेक विड्थ। देखिए, ये हमारा जो शोल्डर का भाग है इसी में से हम नेक की चौड़ाई पर भी निशान लगाएंगे। तो इस तरह से हमें नेक की चौड़ाई तीन इंच रखना है। अगर हमारे चेस्ट अट्ठाईस या तीस इंच के हैं तो हम नेक की चौड़ाई यहाँ पर दो इंच रखेंगे। देखिए मैंने यहाँ तीन इंच चौड़ाई पर निशान लगाया है। इसके बाद लंबाई, हमारी नेक की जो बैक पार्ट की लंबाई होती है उसका निशान आप अपने अनुसार लगाएं या आप क्लाइंट के अनुसार लगाएं, जितना लंबा उन्हें रखना है पीछे का गला। फिर इसके बाद हमारा आ जाता है आर्म होल। ये हमारा आर्म होल है, इस लंबाई में हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। अभी हमारा आर्म होल यहाँ निकला है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। तो इस तरह से हम लंबाई में निशान लगाएंगे, आर्म होल या इसे तीरा भी कहते हैं। इसके बाद हमारा आ जाता है चेस्ट का निशान। देखिए ये हमने इस तरह से सीधे भाग में आर्म होल का निशान लगाया। इसके बाद हम यहाँ पर ये चेस्ट का निशान लगाएंगे। ये हमारा चेस्ट का निशान है और ये हमारा कमर का निशान आएगा। देखिए यहाँ पर अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। चेस्ट का निशान लगाने के लिए हमें जो भी हमारा चेस्ट का मेज़रमेंट है उसको चार से डिवाइड करना है। चार से यहाँ हमारा आया है बत्तीस इंच, तो चार से हम उसे भाग देंगे तो हमारा आ जाएगा आठ इंच। अब आठ इंच पर हम इस तरह से निशान लगाएंगे यहाँ पहले। इसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई मार्जिन रखना है, फिटिंग के लिए हम मार्जिन रखेंगे। तो यहाँ पर हम डेढ़ या दो इंच का मार्जिन रखेंगे। तो इस तरह डेढ़ या दो इंच का हम मार्जिन लगा लेंगे। तो यहाँ पूरा हमारा जो चेस्ट की चौड़ाई हो जाएगी वो हो जाएगी नाइन पॉइंट फाइव इंच। हमने यहाँ डेढ़ इंच की मार्जिन लिया है। इसके बाद हमारा आ जाता है कमर। कमर हमारी तीस इंच है, तो कमर को भी हम चार से डिवाइड करेंगे। तो कमर को चार से डिवाइड करने के बाद हमारा आ जाएगा यहाँ पर साढ़े सात इंच। हम तीस इंच हमारी कमर है, उसको हम चार से डिवाइड करेंगे तो साढ़े सात इंच आएगा और साढ़े सात इंच में हम प्लस करेंगे यहाँ पर डेढ़ इंच, तो हमारी जो कमर का निशान लगेगा वो लगेगा नाइन इंच पर। हमारी जो कमर की चौड़ाई पूरी होगी वो होगी नाइन इंच की। देखिए इस तरह से हम यहाँ पर बैक पार्ट तैयार कर लिया है। वैसे ही हम यहाँ पर फ्रंट भाग भी देख लेते हैं। फ्रंट भाग के लिए भी हमें कपड़े को दो भाग में फोल्ड करना है और ये वाला हमारा बंद भाग है और ये वाली हमारी खुली भाग है। तो बंद भाग की तरफ से हम यहाँ से शोल्डर का निशान लगाएंगे। देखिए जैसे हमने बैक पार्ट तैयार करा था उसी तरह हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट भी तैयार करेंगे। तो यहाँ हमने शोल्डर का निशान लगा लिया। शोल्डर का निशान लगाने के बाद हम इस तरह लंबाई में आर्म होल का निशान लगाएंगे। आर्म होल का निशान लगाने के बाद यहाँ भी हमें हमारा जो चेस्ट का मेज़रमेंट है उसका चौथा भाग प्लस डेढ़ इंच करना है। हमारा चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट आया हो आप उसका चौथा भाग निकालिए और उसमें डेढ़ इंच मार्जिन का प्लस कर दिया। डेढ़ या दो इंच आप यहाँ पर प्लस कर सकते हैं मार्जिन, सिलाई मार्जिन के लिए। वैसे ही हमारी यहाँ कमर का निशान लग जाएगा। जैसा हम कमर का चौथा भाग, कमर हमारी तीस इंच है, उसका चौथा चार से डिवाइड करेंगे तो चौथा भाग निकलेगा हमारा साढ़े सात इंच। साढ़े चार सात इंच में हम यहाँ पर डेढ़ इंच प्लस कर देंगे तो जो हमारी कमर की चौड़ाई पर यहाँ हम निशान लगाएंगे वो नौ इंच पर लगाएंगे। जिस तरह से हमने इसे तैयार किया था बैक पार्ट को। अब देखिए बैक पार्ट में हम यहाँ पर एक टक्स भी लगाएंगे। जब हम सिलाई करेंगे तब ये हमारा टक्स लगता है दोनों शोल्डर के बीच में। तो ये चार इंच का इस तरह से हम टक्स टक्स लगाएंगे। जब हम सिलाई करेंगे तब यहाँ पर हमें टक्स लगाना होता है। दोनों शोल्डर के बीच में हम लंबाई में चार इंच का टक्स लगाएंगे। देखिए इसी तरह हम फ्रंट भाग में भी ये हमारा सिंपल ब्लाउज़ है तो हम यहाँ पर एक टक्स लगाएंगे। इस तरह से हमारी जो दोनों कंधी है, दोनों कंधियों के बीच में ये टक्स हमारा लगेगा। ये हमारा फाइव इंच का टक्स लगेगा। देखिए इस तरह से हम ऊपर लंबाई में, चौड़ाई में हमें एक इंच लेना है। एक इंच यहाँ हम चौड़ाई में लेंगे और लंबाई में हम लेंगे फाइव इंच और इस तरह से यहाँ पर टक्स लगा देंगे। और जो आगे के गले की जो चौड़ाई है वो हम रखेंगे तीन इंच। आगे के गले की चौड़ाई तीन इंच रखेगी और लंबाई पर हम यहाँ छः या साढ़े छः इंच का निशान लगा देंगे। अगर आपको इससे बड़ा चाहिए तो आप इससे बड़ा भी रख सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर आपको सादे ब्लाउज की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी समझा दी है। अब मैं आपको कपड़े पर निशान लगाकर बताती हूँ कि आपको ब्लाउज का कपड़े पर किस तरह से निशान लगाना है। सबसे पहले हमने ब्लाउज को इस तरह से दो भाग में फोल्ड कर लिया है। इसके बाद हम हमारी ब्लाउज की लंबाई पर निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले हम ब्लाउज की लंबाई पर निशान लगाएंगे। ब्लाउज की लंबाई हमारी यहाँ पर चौदह इंच है रेडी होने के बाद। तो हम इसमें एक इंच प्लस कर लेंगे। जो भी आपके ब्लाउज की लंबाई हो उसमें आप एक इंच प्लस कर कर यहाँ निशान लगा देंगे। तो हमें यहाँ चौदह इंच रेडी ब्लाउज की लंबाई चाहिए तो हम एक इंच ज़्यादा यानी कि पंद्रह इंच पर यहाँ पर ब्लाउज की लंबाई पर निशान लगा देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर जो बंद भाग की हमारी ये साइड है और ये साइड हमारी खुली भाग है, तो बंद भाग की साइड हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो ये चौंतीस चेस्ट का ब्लाउज है, तो यहाँ पर मैंने साढ़े छः इंच पर इसके शोल्डर पर निशान लगाया है। इसके बाद हम इस तरह से शोल्डर से जो हमने निशान लगाया है वहाँ से आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो आर्म होल के लिए देखिए यहाँ पर मैं इस तरह से आर्म होल का साढ़े छः इंच पर आर्म होल का निशान लगा दूंगी। इस निशान को हम सीधा कर देते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर जो बंद भाग है वहाँ पर नेक विड्थ निकालेंगे। तो नेक की चौड़ाई का निशान जो हमने शोल्डर का निशान लगाया है उसी में से हम नेक भी निकालेंगे हमारा। तो देखिए यहाँ पर मैं ढाई इंच पर ढाई इंच नेक की हमारी चौड़ाई है और लंबाई हमारी, अगर हम फ्रंट भाग का ये बना रहे हैं तो इसके लिए हम लंबाई छः या साढ़े छः इंच रखेंगे और अगर आप बैक पार्ट बना रहे हैं तो फिर वो लंबाई आपके अनुसार रहेगी। आप जितना अपना बैक पार्ट में गले की लंबाई रखना चाहते हैं उतनी आप रखिए। इसके बाद हमारा आ जाता है चेस्ट। तो चेस्ट यहाँ पर चौंतीस इंच इंच चेस्ट है। तो चौंतीस इंच चेस्ट का मैं चौथा भाग साढ़े आठ इंच पर यहाँ पर निशान लगाऊंगी। देखिए खुली भाग की तरह इस तरह हम निशान लगाएंगे साढ़े आठ इंच पर। इसके बाद दो इंच हम यहाँ पर सिलाई मार्जिन ले लेंगे। अब हमारा लगेगा कमर का। कमर का आपका जो भी आपका बॉडी मेजरमेंट हो कमर का, उसका चौथा भाग आप चार से उसे डिवाइड करेंगे। तो यहाँ हमारी कमर है तीस इंच, तो तीस इंच का हमारा चौथा भाग आ जाता है साढ़े सात इंच। तो इस तरह से हम साढ़े सात इंच पर निशान लगा देंगे। इसके फिर इसके बाद हम दो इंच का सिलाई मार्जिन रख लेंगे और इस तरह से निशान को सीधे कर देंगे। हम इस निशान से हमारे ब्लाउज की कटिंग करेंगे। इसके बाद ये हमारा आर्म होल की गोलाई देंगे। तो आर्म होल की गोलाई के लिए फ्रंट भाग में हम आर्म होल की गोलाई देंगे सवा एक इंच पर। देखिए इस तरह से आर्म होल की गोलाई दे देनी है। अगर यही हम बैक पार्ट बनाएंगे तो बैक पार्ट के लिए हम डेढ़ इंच पर आर्म होल की गोलाई देंगे। देखिए मैं आपको इसी में बैक और फ्रंट पार्ट का दोनों के निशान लगाकर बता देती हूँ। ये हमारी बैक पार्ट की गोलाई है और ये हमारी फ्रंट पार्ट की गोलाई है। बैक पार्ट में हम आधा इंच गोलाई ज़्यादा देंगे हमारे आर्म होल में। देखिए इसी तरह अगर हम पीछे के गले की लंबाई ज़्यादा रखना चाहते हैं तो हम इस तरह से जो भी आपको लंबाई रखनी है उस पर निशान लगा दीजिए और चौड़ाई हमारी यही रहेगी। आप ढाई या तीन इंच गले की चौड़ाई रखिए, इससे ज़्यादा चौड़ाई रखेंगे तो आपकी कंधी गिरेगी। देखिए इस तरह से हमने निशान लगा लिया। इसके बाद हमारा जो सिंपल ब्लाउज़ में है इसमें हम एक टक्स लगाएंगे। तो ये हमारे शोल्डर है, शोल्डर के जो सेंटर भाग, देखिए इस तरह से शोल्डर का सेंटर भाग में हम यहाँ पर टक्स लगाएंगे। टक्स की जो चौड़ाई रखनी है हमें एक इंच रखनी है। देखिए आधा इंच इस तरफ, आधा इंच इस तरफ और लंबाई में हम पाँच इंच पर, फ्रंट भाग में हम पाँच इंच पर और बैक पार्ट में भी हम चार या पाँच इंच तक इसकी लंबाई रख सकते हैं। देखिए ये हमारा एक ही टक्स लगेगा यहाँ पर सिंपल ब्लाउज में। इसी में हम बैक और फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। इसी तरह ये हमारे बैक पार्ट की भी कटिंग हो जाएगी। हमने यहाँ पर सादे ब्लाउज की थ्योरी प्लस ड्राफ्टिंग यहाँ पर सीख ली है और मैंने आपको कपड़े पर भी निशान लगाकर बता दिए हैं कि आपको किस तरह से निशान लगाना है। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.